नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC, right time at the right moment. तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, consider the following statements regarding BIMSTEC. आपको बिम्स्टेक के बारे में सही सेंटेंस बताने हैं। सबसे पहला सेंटेंस यहाँ पे लिखा है ना, करेक्ट, हाँ। सबसे पहला सेंटेंस बोलता रहा है BIMSTEC was founded as beast EC, यानी कि B I S T E C कब हुआ था? 1997 with the adoption of the Bangkok declaration. Bangkok declaration के through Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand as member. यह चार कंट्री बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका और यहाँ पे है थाईलैंड, यह चार कंट्री के साथ मिलके बैंकॉक डिक्लेरेशन साइन हुआ था 1997 में एज अ बीस्ट ईसी। और दूसरा हमें बता रहा है Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Sri Lanka, Myanmar and Thailand are its member. देखिए सबसे पहले शुरुआत हुआ था उस टाइम पे बीस्ट ईसी ही देश थे, लेकिन उनके बाद उनमें हमने दो कंट्री कौन कौन से, एक तो भूटान और एक नेपाल। हमारे पास पहले से चार कंट्री थे, कौन कौन से थे? एक तो बांग्लादेश था, एक इंडिया था, एक श्रीलंका था और एक थाईलैंड था। तो हमने भूटान, नेपाल और म्यांमार को पीछे से ऐड किया, तब जाके यह क्या बन गया, यह बिम्स्टेक बन गया। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों के दोनों सेंटेंस सही है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा सी वन एंड टू। देखिए बिम्स्टेक की अभी प्रथम बार, पहली बार फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है, कहाँ पे हुई है? बैंकॉक में शुरू हुई है। उनका ऑब्जेक्टिव अगर देख ले तो उनका ऑब्जेक्टिव सभी को म्यूचुअल कोऑपरेशन करना है। कौन से एरिया में कॉमन इंटरेस्ट जो है उन्हीं एरिया में हमें सबको एक साथ मिलके प्रोग्रेस करना है। ठीक है, और यह बिम्स्टेक जो है वो वर्ल्ड के 22% पॉपुलेशन ऑक्यूपाई करता है। जैसे कि सबसे पहला बड़ा हो गया इंडिया, उसके बाद हो गया बांग्लादेश, यहाँ पे आपको नेपाल दिख रहा होगा, यहाँ पे भूटान दिख रहा होगा, यहाँ पे म्यांमार दिख रहा है और यहाँ पे है थाईलैंड। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ रहा है consider the following statement about Namda art. आपको क्या करना है, नमदा आर्ट के बारे में जानना है। पहला सेंटेंस पूछ रहा है Namda is a traditional carpet made of sheep wool. क्या यह कोई ऐसी ट्रेडिशनल कारपेट है जिनको किनके थ्रू बनाया जाता है?
शीप वूल के थ्रू बनाया जाता है, जिनको हम क्या बोलते हैं? हम उनको बोलते हैं ऊन, बोलते हैं ऊन। ठीक है, चलो दूसरा sentence, the art from belongs to Arunachal Pradesh. क्या यह अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करता है? नहीं सर, अरुणाचल प्रदेश नहीं है तो ये नॉर्थ में, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में नहीं है। यह बिलोंग करता है भारत का ताज जिसको कहा जाता है जम्मू और कश्मीर में। ठीक है, चलो तो यहाँ पे हमारा पहला सेंटेंस हुआ है सही और दूसरा सेंटेंस हुआ है गलत। तो इसी के साथ हमारा पूछा है करेक्ट, तो आंसर आएगा ऑप्शन ए यानी कि वन ओनली। ठीक है, चलो अभी अगर हम थोड़ा बहुत देख लेते हैं नमदा आर्ट के बारे में, तो नमदा आर्ट कश्मीर की एक सक्सेसफुली रिवाइव किया हुआ है किनके थ्रू? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो कि स्किल इंडिया के एक पायलट प्रोजेक्ट का पार्ट है, उनमें कश्मीर की नमदा आर्ट को रिवाइव किया है। यह किससे बनती है? यह शिपुल से बनती है। ठीक है, और यह इसकी शुरुआत 16 सेंचुरी में अकबर के शासन के दौरान हुई, ऐसा हमें प्रतीत होता है। ठीक है, और इनको पिंजारा और मंसूरी दो कम्युनिटी के साथ साथ समा मुस्लिम्स जो कच्छ में रहते हैं उनके द्वारा उनकी प्रैक्टिस किया जाता है और हमारे यह कल्चर हेरिटेज का पार्ट है। क्या है? कल्चर हेरिटेज का पार्ट है। ठीक है, तो अगर आपको कोई पूछे कि नमदा क्या है तो आप क्या बताओगे? ट्रेडिशनल कश्मीरी कारपेट बनाने की एक प्रोसेस है, एक कला है। ठीक है, चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है केर पूजा के बारे में। चलिए बताइए केर पूजा कहाँ का है? जी हाँ, यह त्रिपुरा का है, वेस्ट बंगाल का है, उड़ीसा का है या केरला का है। इन चार ऑप्शन में से अगर सही ऑप्शन हमें बताना हो तो सही ऑप्शन आएगा त्रिपुरा। ठीक है, त्रिपुरा भारत का इकलौता ऐसा स्टेट है जो तीन साइड से बांग्लादेश के थ्रू घेरा हुआ है, उनसे बॉर्डर सनका हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सवाल हो जाएगा त्रिपुरा, लेकिन हमारे लिए इम्पोर्टेंट यह बन जाता है कि यह केर पूजा क्या है। ठीक है, तो पहले हम केर पूजा देख लेते हैं। केर पूजा जो है यह केर पूजा हिंदू फेस्टिवल है और इनको फोर्टनाइट फॉलोइंग खर्ची पूजा, इनको खर्ची पूजा के दौरान सेलिब्रेट किया जाता है, उनको वर्शिप किया जाता है। किनको? डेटी को, यानी कि देवी को। ठीक है, कहाँ पे किया जाता है? त्रिपुरा में किया जाता है और यह बहुत सालों पुरानी एक ट्रेडिशनल फेस्टिवल है। ठीक है, और the area around the royal place has been notified for Ker Puja where the rituals are held uninterrupted for more than thirty years. तीस साल से ज़्यादा से यहाँ पे अनइंटरप्टेड पीस पूजा के प्रैक्टिस किया जाता है। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है which of the following countries are the member of comprehensive and progressive agreement for trans Pacific partnership, यानी कि C P T P P. C P T P P के फुल फॉर्म बता के उन्होंने यह पूछा है कि उनमें कितने कितने मेंबर है जो नीचे ऑप्शन में बताया है। देखो, क्या उसमें कनाडा, यूएसए, जापान, मलेशिया है, Australia, Singapore, USA, New Zealand है, मेक्सिको, पेरू, सिंगापुर, चिली है, वियतनाम, ब्रुनई, बोलिविया और चिली। चलो आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही है। ठीक है, तो सबसे पहले पता होगा कि जब अमेरिका में एक ट्रंप बाबा शासन करते थे, कौन थे? ट्रंप बाबा शासन करते थे, तो ट्रंप बाबा ने सीपीटीपीपी में से यूएसए को क्या करवा दिया था? यूएसए को एग्जिट करवा दिया था। ठीक है, यूएसए एग्जिट जैसे ही हुआ तो यहाँ पे ए गलत हुआ, यहाँ पे बी गलत हुआ। चलो अभी आपको बताना है इन दो में से कौन सा आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी में क्या लिखा है? मेक्सिको है, पेरू है, सिंगापुर है और चिली है। ठीक है, थोड़ा बहुत हम देख लेते हैं उनके बारे में। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि UK has formally agreed to become the first European country to join the CPTPP. क्या कह रहा है कि यूके पहला ऐसा देश बन गया है किनका, first country of the EU, European Union का, कि जो सीपीटीपीपी को ज्वाइन करेगा। आपको पता होगा कि ब्रेग्जिट हुआ था और ब्रेग्जिट के बाद यूके जो है, ब्रिटेन जो है, यह अपने आप को एसर्ट करने की प्रिपेयर कर रहा है और इसीलिए वह अपना ट्रेड बिजनेस बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। इसी सिलसिले में वह हर एक देश के साथ अपना ट्रेड एग्रीमेंट कंप्लीट करने की बात कर रहा है। चलिए थोड़ा सीपीटीपीपी के बारे में भी देख लेते हैं। तो यह एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यानी कि एफटी है। कितने देशों के बीच में? यह 11 देशों के बीच में है। कब साइन हुआ था? मार्च 2018 में साइन हुआ था। ठीक है, और एक चीज़ सबसे महत्वपूर्ण जो परीक्षा में हमारी एग्ज़ाम में पूछी जा सकती है कि इस सी के जो 11 कंट्रीज है वो 11 के 11 APEC के मेंबर है, याद रखना। APEC यानी कि एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन के मेंबर है। सर जी कौन से कौन से 11 मेंबर है वो बता दीजिए। तो यह मैप आपको दिया हुआ है, उनमें आपको पता चल जाएगा। देखो यहाँ पे लिखा है जापान, यहाँ पे लिखा है वियतनाम, यहाँ पे लिखा है मलेशिया, यहाँ पे लिखा है सिंगापुर, उसके बाद Brunei, Australia, New Zealand, Chile, Peru, Mexico, Canada. यहाँ पे नहीं चीन है, नहीं रूस है, नहीं इंडिया है, नहीं पाकिस्तान है। ठीक है, इन चारों में से कोई भी नहीं है। और अभी की अगर हम बात करें तो अभी तो यूएसए भी नहीं है, लेकिन अभी ऐसी न्यूज़ आ रही थी कि बिडन जो है वो बिडन या बाइडन यूएसए को सीपीटीपीपी ज्वाइन करने के लिए बात करवा रहे हैं। ठीक है, तो आने वाले टाइम में सीपीटीपी में हमें बारह कंट्री भी देखने को मिल जाएँगे। तो 11 जो यहाँ पे लिखा है ये, और एक हो जाएगा यूएसए। ठीक है, चलो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आपको पूछ रहा है कि फॉलोइंग पोर्ट्स, आपको सामने ही दे दिया है कि नीचे क्या दिया है, पोर्ट्स दिया है। यह ब्लैक सी ग्रेन इनिशिएटिव के साथ जुड़े हैं, इनमें से कौन कौन से पोर्ट्स। ठीक है, तो ओडेसा है, क्रोनोमोस्कस है या प्यूडेनिया है। चलिए आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। ओडेसा, कोरोनोमोस्कस और प्यूडेनिया, ये तीनों के तीनों ब्लैक सी ग्रेन इनिशिएटिव के अंतर्गत एसोसिएट हुए। ठीक है, अब आपको यह बताना है कि ब्लैक सी ग्रे इनिशिएटिव क्या है, sorry black sea grain initiative क्या है। ठीक है, आपको यह बताना है क्या यह यूक्रेन और रूस के वॉर के साथ कुछ जुड़ा है क्या, यह ग्रेन के साथ जुड़ा है क्या, यह वर्ल्ड हंगर के साथ जुड़ा है क्या। ठीक है, आपको यह सारी चीज़ मालूम होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। ठीक है, चलो तो इसका आंसर क्या आएगा, 1, 2 और 3, तीनों आएँगे। चलो तो थोड़ा देख लेते हैं। Concerns grow over Russia's potential non renewal of grain deal with Ukraine. मतलब कि फिलहाल रशिया जो है ऐसे सुनने में मिल रहा है कि वह यह जो ग्रेन डील है यूक्रेन के साथ हुई है उनको रिन्यू नहीं करना चाहता। ठीक है, तो इसी के अंतर्गत हमें यह देखने को मिलता है कि ब्लैक सी के अंतर्गत जो ये हमारे ओडेसा, क्रोनोमोस्कस, यूजीसे या प्यूडेनिया जो है उनका समावेश किया जाता है। ठीक है, चलो अब देख लेते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट यानी कि स्टेटिक क्वेश्चन की ओर। सबसे पहला static question, the growth rate per capita income at current price is higher than that of per capita income at constant price because the latter takes into account the ratio of growth of population, increase in price level, growth of money supply और इंक्रीज इन the wage rate. तो क्या आएगा? इनका जवाब आएगा इंक्रीज इन प्राइस लेवल। क्यों? बिकॉज पर कैपिटा इनकम अगर करंट प्राइस पे आप मैच करने जाओगे तो यह कांस्टेंट प्राइस से हायर आएगी, क्योंकि करंट प्राइस का मतलब क्या हुआ, जो आपकी कांस्टेंट प्राइस है, यह कांस्टेंट प्राइस प्लस हम क्या काउंट करते हैं, इन्फ्लेशन काउंट करते हैं। ठीक है, तो अगर हम पर कैपिटा इनकम ही नहीं, अगर हम जीडीपी भी काउंट करने जाएँ तो जीडीपी हमारी कांस्टेंट प्राइस से करंट प्राइस में हमेशा कैसे मिलेगी, ज़्यादा मिलेगी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which one of the following 5-year plans recognize human development as the core all development effort? चलिए आपको बताना है कौन से पंचवर्षीय योजना के भीतर ह्यूमन डेवलपमेंट को कोर डेवलपमेंट का तौर पे रिकॉग्नाइज मिला था। क्या वो तीसरा था, पांचवा था, छठा था या आठवां था? तो आपको पता होगा कि यह आठवीं 5 ईयर प्लान थी। चलिए आज आपको क्या करना है, आज आपको करना है अपने 5 ईयर प्लान के बारे में जाके पढ़ना है। ठीक है, और आपको बताना है कि इन 5 ईयर प्लान में अगर आपको INTERVIEW में ऐसा पूछ लिया कि बताइए कौन सा 5 ईयर प्लान सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ और क्यों हुआ। देखिए आपका ओपिनियन पूछ रहा है तो आपको रीज़न भी बताना होगा, चाहे आप फर्स्ट बोल दो, चाहे आप सेकंड बोल दो या फिर आप ट्वेल्थ बोल दो। ठीक है, हाँ 13 मत बता देना क्योंकि 13 तो हुआ ही नहीं। ठीक है, तो आपको यह प्रिपेयर कर लेना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर देख लिया हमने, आठवीं पंचवर्षीय योजना। चलिए चलते हैं आगे। A rise in Sensex means, देखो आपको बताना है सेंसेक्स अगर बढ़ता है इसका मतलब क्या हुआ। पहला option, a rise in price of share of all companies registered with Bombay Stock Exchange. दूसरा, a rise in stock in price of share all companies registered with National Stock Exchange.
An overall rise in price of share of group of company, group of companies registered with Bombay Stock Exchange, और D a rise in price of share of all companies belonging to a group of companies registered with BSE. देखिए, अगर आपको ऐसा नहीं पता कि ऐसे सेंटेंस, ऐसे क्वेश्चन को कैसे टैकल किया जाए, तो आपको क्या करना है, आपको जितना नॉलेज है उस नॉलेज से आपको क्या करना है, एलिमिनेट करने, करते जाना है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अरे भैया एनएसई है ना, यह एनएसई अलग है और यह जो बात कर रहा है यह किसकी बात कर रहा है, यह बीएसई की बात कर रहा है, क्योंकि एनएसई का जो इंडेक्स है वह है हमारा निफ्टी और बीएसई का जो इंडेक्स है वह है सेंसेक्स। अब सेंसेक्स में आते हैं थर्टी थर्टी कंपनीज के शेयर और निफ्टी में आते हैं फिफ्टी कंपनी के शेयर, ठीक है। तो बी तो हमारा ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। और यहाँ पे ऑल कंपनीज लिखा है, मैंने क्या बताया, कुछ ही कंपनियां होती है, तो ए बी गलत हो जाएगा, ठीक है। चलो, और डी वाला भी ऑप्शन हम एलिमिनेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है, price of shares of all company. अरे भैया ऑल कंपनी है ही नहीं, चाहे वो बिलोंगिंग हो या फिर रजिस्टर्ड हो, ठीक है। तो यहाँ पे डी भी एलिमिनेट कर दिया, तो हमें जाके मिल गया हमारा आंसर ऑप्शन सी कि कुछ ग्रुप ऑफ कंपनी, यानी कि कितने हुए, थर्टी हुए, ठीक है। तो थर्टी कंपनी के जो शेयर है अगर एक साथ या एवरेज के तौर पे ऊपर जाते हैं तो आपका सेंसेक्स कैसे जाएगा, ऊपर जाएगा, ठीक है। चलो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, In the context of independent India's economy, which one of the following was the earliest event to take place? आपको बताना है इनमें से कौन सी घटना सबसे पहले हुआ था। चलो आपको पता होनी चाहिए चारों की चारों, अगर चारों की चारों में से किसी में भी आपको कंफ्यूजन है तो आपका सवाल हंड्रेड परसेंट सही होने की संभावना नहीं है, ठीक है। चलो सबसे पहला देख लेते हैं, नेशनलाइजेशन ऑफ इंश्योरेंस कंपनी। अरे भैया सबसे पहला इंश्योरेंस कंपनी कौन सी नेशनलाइज हुई थी, 1956 में एलआईसी हुआ था, ठीक है। दूसरा nationalisation of State Bank of India. अरे भैया यह तो 1955 में हुआ था, पता होगा आपको, एडी गोर वाला कमिटी, ठीक है। चलो ऑप्शन सी लिखा है enactment of banking regulation act. हाँ यह 1949 में हुआ था, जबकि हमारे आरबीआई जो थी, आरबीआई एक्ट कौन सा है, हाँ, आरबीआई की स्थापना हमारी हुई थी 1935 और उनके भीतर उन्होंने जब नेशनलाइजेशन हो गया तो ये BANKING के ऊपर रेगुलेशन लाने के लिए एक्ट लाए थे, ठीक है। और अगर आखिरी वाला ऑप्शन देखें तो introduction of first five year plan कब हुआ था? 1951 से 1956 तक, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि अब हमारा आंसर क्या आएगा। तो क्या आएगा, हमें पूछा है which one of the following was earliest. तो अर्लीएस्ट सबसे पहला हुआ था ऑप्शन सी। ऑप्शन सी का मतलब क्या है? Enactment of banking regulation act, ठीक है। चलो आज के आखिरी क्वेश्चन को भी हम ऐसे ही धुआं पुआं कर देते हैं। पहला क्या लिखा है वो पढ़ेंगे। Which one of the following authorities make recommendation to the governor of state as to the principles for determining the taxes and duties which may be appropriated by the panchayats in that particular state. देखो भैया, यहाँ पे यही बोल रहा है कि जो फाइनेंस की बात कर रहा है, टैक्स की बात कर रहा है, तो पंचायत के लिए कौन बताएगा? तो यहाँ पे आपका सीधा आंसर आना चाहिए इन चारों में से। क्या डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी नहीं आएगी, स्टेट फाइनेंस कमीशन हो सकता है, finance ministry of the state, finance ministry of the state नहीं आएगी, Panchayati Raj ministry of the state यह भी नहीं आएगी। अगर यहाँ पे नेशनल फाइनेंस कमीशन होगा तो दिक्कत थी, क्योंकि यहाँ पे फाइनेंस कमीशन भी आप कह सकते हो, स्टेट फाइनेंस कमीशन भी कह सकते हो, लेकिन UPSC स्मार्ट है, उसने आपको दोनों ऑप्शन दिया नहीं है, तो आपके लिए आसानी हो गई आंसर ढूंढने में और आपका सवाल बन गया 100% सही जवाब वाला। क्या आएगा option? Option B, state finance commission. चलिए, तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। ऐसे ही क्वेश्चन के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और आपको अगर कोई एडवाइस देनी हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।